हेलो दोस्तो मुझे तो आप जानते ही हैं मेरा नाम है साजन और आप देख रहे हैं क्रियेटिव स्टुडियो बॉक्स चैनल दोस्तो अगर आप एक यूटूबर हैं तो आप हर तिन एक कॉमन प्रॉब्लम जरूर फेस करते होंगे और वो प्रॉब्लम है आपके अच्छे वीडियो के साथ घटिया कॉलिटी की आउडियो दोस्तो अगर आप भी ये प्रॉब्लम फेस करते हैं तो आज का ये वीडियो आपको बहुत हेल्प करने वाला है पर उससे पहले मैं आपको बता दूँ अगर आपने चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज सस्क्राइब बड़न दबाकर चैनल को सस्क्राइब कीजिए नोटिफिकेशन बेल आन कीजिए ताकि चैनल का नेक्स वीडियो सबसे पहले आप देख पाए तो चलिए दोस्तों इस problem का solution देखते हैं ये एक audio splitter है जो मैंने Amazon से order किया है तो आप देख सकते हैं Ventune audio splitter Ventune audio splitter में आप microphone और headphone दोनों connect कर सकते हैं ये 3.5 mm jack अपने phone में connect कर सकते हैं यहाँ पे आप microphone connect किजिए यहाँ पे headphone ये आप अहुजा का लेपल microphone है जो Amazon पे आपको बहुत आसानी से मिल जाएगी ये microphone एक बहुत ही बढ़िया quality के microphone है इससे आप अपने color में लगा सकते हैं बस अपने microphone को audio splitter पे connect किजिए यहाँ पे headphone लगाईए और इसे अपने mobile के साथ connect कर दीजिए तो आईए दोस्तो हम इसकी quality टेस्ट करते हैं दोस्तो अभी आप मुझे सुन पा रहे है मेरे camera के साथ जो कि मुझे 3 feet की दूरी पर रखा हुआ है मेरे वीडियो के start में इसी घटिया quality audio के बात कर रहा था और अभी जो आप वीडियो देखेंगे वह मेरे microphone के साथ वाले वीडियो होगी सो दोस्तो अभी आप मुझे सुन रहे है मेरे label mic के through जो कि मैंने यहाँ पर लगाया हुआ है आप मेरे पहले के voice और इस voice को compare करकर देख सकते हैं कि quality कैसी है इसकी मैंने इसके साथ audio splitter device भी लगाया हुआ है दोस्तो मैं आपको personally suggest कर सकते हूँ कि आप इस microphone को बेशक खरी सकते हैं इसकी quality बहुत ही बढ़िया है और यह देगा आपके वीडियो को एक professional look मैंने दोनों product का link अपने description में दिया हुआ है आप वहाँ से buy कर सकते हैं तो दोस्तो I hope आपके problem का solution आपको मिल गया होगा यह दोनों device दिखने में तो छोटी सी है बट यह बहुत ही काम के चीज़ है तो दोस्तो आज के वीडियो में इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप like और share कर सकते हैं अगर आपको मुझे कुछ question पूछना हो तो आप comment section में मुझे लिख सकते हैं